आप लोगों को सायद मालू हो या ना हो लेकिन अभी भी आप देखेंगे कि बीजेपी में यानि की भालतिय जंता पार्टी में एक नेता ऐसा भी है जो कॉंग्रेस पर भी उतने ही हावी होकर कटाक्च करता है उतने ही आप देखेंगे समय समय आने पर विजेपी पर भी कटाक्च करता है फिर आप लोग चाइना का मुद्दा उठा लीजिए और भी घोटालों के जो भी अभी देखे साथ साल में जो भी हुए है मौदी सरकार में तो मौदी सरकार पर भी कटाक्च करता रहता है और राजनितिक सफर भी आप देखेंगे काफी दिल्चस्व है और ये देखेंगे आप लोग की हमेशा बिवादों में भी घिरे रहते हैं क्योंकि इस तरह की बयान दे देते हैं अपने की उसमें आप देखेंगे कॉंग्रेस लपेटे में आ जाएगी सौनिया गांधी लपेट हैं इन्हें जो कहना होता कह देते हैं तो चली आज इनकी कहानी हम लोग देख लेते हैं आप मैंसे कई लोगों ने कहा भी था क्योंकि आप देख रहे हैं कि नियूज फेपर आप लोग डेली उठाईए इनका एक दो वयान मिली जाएगा फिर चाहे वो चाइना की मसले पर हो या और भी जो भी भारत में अभी प्रोब्लम खड़ी हुई हैं उन पर हो और आप लोगों के यह भी मालना होना चाहिए कि एक अच्छे नेता भी हैं और पड़े लेके नेता हैं समझ रहे हैं अर्थ सास्त्री भी हैं और ये खुद कहते हैं कि अगर मुझे बित्मंत्र भी बनाया जाता तो साइद देश में जो अर्थ विवस्ता से संबंदी जो भी समस्याएं खड़ी हुई है इनका वहतर समाधान निकाल पाता देखिए इसमें कितनी सच्चाई है कितनी क्या है ये तो आप लोग जान सकते हैं तो आप लोग देख रहे होंगे स्कीन पर इनका नाम है इनका जनम होता है 15 सेप्तमबर 1949 को यानि कि आजादी से पहले क्योंकि आप सभी को मालू है कि 1947 में हमें आजादी मिलती है लेकिन आप देखेंगे इनका जनम आजादी के पहले हो जाता है इनका जनब होता है चैन्नई तमिलाडु में कहां? चैन्नई तमिलाडु में और इनकी अगर हम पिता की बात करें तो सीतारमन सुभम मन्यम इनके पिता जी थे और माता जी की बात करें तो स्रीमती पद्माबदी इनकी माता का नाम इनकी पत्नी की बात करें तो इनकी दो बेटिया है एक का नाव आप देखेंगे गीतांजली स्वामी ये उदमी है और दूसरी आप सुनते हैं सुहासनी हैदर ये फ्रेंट एवं टेलीविजन पत्तकार हैं अगर हम लोग इनकी सिक्षा की बात करें तो आप देखेंगे कि आपकी पिधान मंत्री को देख लीजे या आप लोग किसी और पाइटी की नेताओं को देख लीजे उनसे काफी पड़े लेखे भी हैं इन्हें में आप देखेंगे अगर हम लोग college की बात कहने तो भारती है सांखी की संस्तान कोलकाता भारत से और दिल्ली विस्विध्याले से भी नें पढ़ाई की हुई है Harvard विश्विध्याले से यानि कि विदेष से भी इन्होंने शिचा ले हुई है अगर हम लोग सेक्षिक योगता की बात करें तो आप देखें गड़ित में BSC अंकसास्त से इन्होंने की हुई है आप लोग देखते हैं ला कि आप लोग अगर 12 में Maths लिए होते हैं तो आप देखते हैं आगे चलके आप लोग BSC करते हैं Maths से तो उसी तरह से आप देख सकते हैं फिर आप देखेंगे सांखी की में M.T.T.T. किया फिर आप देखेंगे अर्थसास्त में PhD की हुई है इन्होंने ठीक है? और अगर हम लोग इनके पेसा की बात करें या नहीं की बेवसाई की बात करें तो यह राजनेता भी है। प्रोफेसर भी बिदेसों में भी अर्थ शास्ट पढ़ाते रहते हैं। सփख्छा विद्वी है। अरथ शास्त्री है। और इसवे अर्थ शास्त्री में तुम्में PhD की है। यह आपको बता चुका हूं। इसलिए कहते भी हैं कि बित्दमंत्री आप समझ रहे हैं कि इन्हें बनाया जाता तो वहतर समाधान निकाल पाते हैं इनके कुछ पूर वितिहास को देख लीजें तो आपको बता दूँ कि 1966 में हारवर्ड विस विध्याले में अध्यन के दौरान स्वामी की मुलाकात पार्सी जाती की एक भारती महिला रुक सन्ना से हुई थी जो हारवर्ड विस विध्याले में गडित में PhD की पड़ाई कर रही थी उनकी साधी जून 1966 में हुई थी तो आप लोगों को एक बात माल के मतलब नए जमाने की वेक्ति हैं एक तरह से आप कह सकते हैं फिर आप देखें कि इनके 1909 में स्वामी भारती प्रोदुगी की संस्थान दिल्ली चले गए और वे 1909 से 1970 के दसक तक वहां गरती अर्थसास्त के पूर कालिक प्रोफेसर रहे हैं यानि कि प्रोफेसर का मतलब एक तरह से आप लोग सिक्षक की रूम में निकाल सकते जिसे आप लूग नीचली क्लासों में सिक्षक कहते हैं उसे यह आँगे आप देखेंगे बार्ड और गवरर में कामभी किया है यह 1997 से 80 के बीज की बात है फिर आप देखेंगे 1982 में उन्होंने IIT परिशत के Board of Governance में भी काम किया हुआ है फिर आप देखेंगे कि 2011 तक हारवर्ड में ग्रिस्म कालीन सत्त में अरत सास्त पाटक्रम भी पढ़ाया यानि कि गर्मी की छुट्टियों में एक तरह से आप कह सकते हैं यह जाके हारवर्ड में भी पढ़ा चुके हैं एकोरोमी पढ़ा चुके हैं तो आप देखेंगे कि अपना टाइम कितना एक तरह से यूच करते हैं कि यहां छुट्टी हो रही है तो दूसरी जगह चले जाते हैं आप देखते हैं कि दो महीने की गर्मियों को छुट्टी मिलती है दो-तीन महीने की उसी समय की बात करें आगर हम लोग राजनितिक यात्रा की बात करें इनके राजनितिक सफर की बात करें तो आप सभी को मालू है कि 1975 से 77 के वीज राश्टी आपात कर लगाया गया था ये किसके समय की बात है? इंद्रा गांदी के समय की बात है और आप देखी इंद्रा गांदी के कितने अच्छे-च्छे काम रहे हैं लेकिन आपने देखा है कि इसने राश्टी आपात कर ने उनके नाम पर एक तरह से उनके नाम को धुमिल किया हुए है और उन्होंने इस गलती को सुईकारा भी था तब जाकर उन्हें दुवारा जीत मिली थी और आप सभी ने ये भी सुनाओगा कि राष्टी आपात काल के बाद जो चुनाओ हुए थे उसमें इंद्रा गांधी खुच चुनाओ हार गई थी वै आपात काल के दौरान जंता दल की संसाबक सदसों में से एक थे जो आपने देखा होगा कि जंता दल कॉंग्रेस का विकल बनकर उभर रही थी ये वीजेपी आप देखते हैं उसी से निकली हुई है ये आप लालू यादव देख लीजे, नीदेश कुमाल देख लीजे, अटर विहारी वाचपे ही देख लीजे उसी समय के है 1994 से बर्स 1999 तक स्वामी को पांच बार संसाब सदस के लिए चुना गया लोग सबा सदस की बात कर रहे हैं 1994 से 1999 तक तो आप समझ सकते हैं कि जन्ता के बीच भी इनका काफी इनकी पकड़ है पॉपूलर है ठीक है? फिर आप देखेंगे कि 1991 तक स्वामी ने भारत की योजना आयूग के सदस और वाडिज्जो और कानून मंतरी की रूम में भी काम किया है आप सभी लोगों ने देखा होका कि 2015 में एक जन्मरी 2015 को नीती आयूग चुन आपका योजना आयूग की जगए आ चुका है अब आप देखते हैं कि योजना आयूग खतम हो चुका है एक तरसी योजना आयूग को पिती स्थापित करके नीती आयूग आ चुका है फिर आप देखेंगे कि सन 2013 में तक जनता पाइटी के अध्यक्ष की रोम में सेबा करने के बाद वह अधिकारिक तौर पर भारतिय जनता पाइटी में सामिल हो गए जब राजना सिंग पाइटी के अध्यक्ष कोई थे जब राजना सेंग पार्टी अध्यक्ष का जो पल था भारतिय जिन्ता पार्टी का उसे जब समाल रहे थे उसी समय स्वामी साहब भारतिय जिन्ता पार्टी में सामिल होते हैं बीजेपी में सामिल होते हैं और आप देखेंगे 2016 में उन्हें भारत की राश्टपती द्वारा राजसभा का सदस्त नियूट किया गया था, आप सभी जानते हैं जो राजसभा सदस्त होते हैं, उनका चुनाव अब देखते हैं कि राज्यों में जो आपकी विधायक होते हैं वही करते हैं, लेकिन आप स पहुते हैं कि छैसाल का कारकाल होता है राजसवा का है हैं जांगहें क्या होता है यह तो आने वाले समय में मालू जब उन्होंने RVI की पूर गवंणर रगुराम राजन को हटाने की मांग की और कहा कि वह मन से भारतिये नहीं है उसके बाद आपने देखा ही कि इन्होंने अपना इस ठीपात भी दे दिया था निकल भी गए और रगुराम राजन भी एक अच्छे अर्थ सास्तरी हैं आप तो आपको बता है ना कि ना तो ये बेजेपे की नेताओं को छोड़ते हैं भारतिये जंता पारटी के नेताओं को मतलब रगड देते हैं एक तरह से उन पर भी कटाक्ष करते हैं और एक कॉंग्रेस के नेताओं पर भी कटाक्ष करते हैं तो बित मंतरी आप सभी जानते है जो अरूंड जेटली थे, अब तो अमारे बीच नहीं रहे हैं, तो ये भालतिय जिंता पार्टी से जुड़े हुए थे, तो इन पर भी आप देखते हैं कटाक्ष किया उन्होंने, फर आप सभी जानते ही कि सौनिया गांधी और राहुल गांधी को तो ये छोड़ते ही नही सौनिया गांधी ने राजीग गांधी की हत्यारी नलिनी की बेटी की इंग्लेंड में हुई सिक्षा का खर्च उठाया, यहां तक की नलिनी को इंदरा गांधी उनिवर्सिटी में कम्प्यूटर सैंस की फड़ाई के लिए स्कॉलर सब दी, और मुझे समझ में नहीं आता ह की वो इतनी उदारता क्यों दिखा रहे हैं, लगता है कहीं कुछ गरवर्तो है, राजीग गांधी की हत्या से सबसे जानदा फायदा सौनिया गांधी को हुआ था, यह कौन कहता है, स्वामी साहब, ठीक है, स्वामन्यम स्वामी कहते हैं, तो यह से भी काफी विवाद उठ होता है, तो आप देखते हैं कि यह भी कहते हैं, मैं कभी सावरकर से जुड़े कारकरों में भाग मैं नहीं जाता, क्योंकि वे बुद्धू थे, सावरकर की ना समझी के कारण जवाहलाल नहरू को सबसे जाना फायदा हुआ, जो एकदम एंटी हिंदू थे, और आप सभी जानते हैं कि जो बीजेपी हैं, वो सावरकर की विचारधारा की बात करती रहती है, और उसका जोकाओ सावरकर की विचारधारा की ओर दिखाई देता है, तो यहां से भी आप लोग को लग रहा होगा, कि यह बीजेपी बिरोधी हैं, स्वबमन्यम स्वामी की बात करें, त लेकिन बित्त मंतरालाय पहुंचते ही मेरा पत्त रद्दी में डाल दिया गया। इसकी बज़ा मंतरालाय में मौझूद बित्त मंतरी अरून जेटली का घमंडी होना है। यह अरून जेटली जब बित्त मंतरी थे तब की बात है। तब इनोंने इस तरह का बयान दिया था। ठीक है फिर ए भी कहते हैं कि सरकारी चित में NPA के सबसे बड़ी कलाकार गौतम आडानी है ए बक्त उन्हें जवाब दे बनाने का है अगर ऐसा नहीं हुआ तो मैं आडानी किकलात जनित याज का दाय करूँगा और कई ऐसी चीज़े हैं जनसे आडानी दोर भाग रहे हैं एक तरह से इनका कटाख छह करल नों कहां ख़ड़ा करें बीजेपी पáriaटी पर भी खड़ा कर रहें तो यह भी इनका बयान है लेनिन यहां अड़ाली था लेकिन लेनिन तो विदेशन से आपकार से यहां बगार्प एसे भीक्ति ही हमारे देश में मूर्थी उस मूर्थी क कमिनिफ्स पाइटी के हेड़ क्वार्टर के अंदर रख सकते हैं और पूजा कर सकते हैं तो यह भी बयान उन्होंने दिया हुआ था फिर आप लोगों ने देखा है कि महबूबा आप देखते थे कि जो जम्मु कस्मीर हुआ करता था ना पहले अब तो आप जानते हैं दो भागों में बढ़ चुका है एक लद्दाक बन चुका है करन सासित पेदेश एक आपका जमू कस्मीर बन चुका है तो यहां की पहले मुकमंत्री हुआ करती थी महभूबा मुक्ति और आप सभी जानते हैं कि BJP ने उनसे एक तरह से गटमंदन करके उन्हें मुकमंत्री बनाया था महभूबा ने आतंग बादियों के आंगे सरेंडर कर दिया और उन्होंने मेज़े आदित पर FIR कर गलत किया एबाद अब सुप्रिंग कोट ने भी कह दिये FIR करने से पहले महभूबा मुक्ति को Armed Forces Special Power Act के रूल साथ को पढ़ लेना चाहिए था इसकी एक लंबी फिकरिया इसके लिए उन्हें केंद से अनुवती लेनी चाहिए थी और रक्षा मंतरी को भी आसपा Act को पढ़ लेना चाहिए था नहीं तो Law Military से सलाय लेनी चाहिए थी ये भी किसका बयान था? सुब्भ मन्यम सुब्भ मन्यम सुब्भ का ठीक है? फिर आपने देखाए कि इनोंने BJP ने अपना जो इनके साथ इनका घठवंदन था उससे तोड़ दिया था फिर आपने देखा राष्टपती सासन लगा मापकर ये राजपाल उहां सासन लगता था फिर आपने देखाए कि दो भागों में बाट दिया गया, 370 हटा दी गई, एस अभी विक्रिया पर हम लोग उने विस्ताल से बात की हुई है, एक बार और उनका बयान सुन लिजे, पेड़ाओ रोय विदिस भाग सकते हैं, लेहाजा सरकार को उनकी खिलाब लोकाउट नोटिस जारी करनी चाहिए, म और इन्हों ने आप देखेंगे PNV घोटा, महाघोटाला भी हुआ था, इस पर सरिफ अरोंड जेटली ही नहीं, बलकि पूरा बित्तमंतलाले चुप है, रिजर्ब बैंक के बोर में बैठने बाले बैंकिक सिकेटरी भी चुप है, तो यहाँ भी इन्हों ने उन्हों ने ही हुई थी, और कटाक्च किया हुआ था, यह भी आप देखेंगे BJP की समयकार में, जब पिदानमंत्री मौदी की समयकाल में ही हुआ, जब सरी देवी का पार्सिक सरी मुंबई पहुंचा, तो मुंबई पुलिस ने सरी देवी का पोस्ट मार्ण करने से क्यों मना कर दिया वो सराब नहीं वियर पीती थी, उनकी हत्या हुई है, आपने देखा है कि उनकी एक तरह से आपने देखा है कि स्री देवी का की डेथ हुई थी, और इसमें आप देखेंगे कि सुना था कि वो मतलब कुछ हाटट है किस तरह कि कोई प्रॉब्लम से उनकी, लेकिन इनका मान न था कि उनकी हत्या कि गई है, ठीक है? तो ये भी बयान दिया, मैं मौदी के खलाब कभी नहीं बोलता हूँ, वो मेरे दोस्त हैं, मैं जो कहता हूँ उसे पार्टी चार-पांच महीने बाद लागू करती थी, करती है, मैं पार्टी के हित में बोलता हूँ, गुजरात में बहुमत आया मैंने 105 सीट कहा था लेकिन इन्यारवे मिली जिसमें 150 कहा था उसमें पूँचो कि क्यों नहीं आई मगर उससे से पूँचो के तो कह देगा कि जुमला है तो यहां से भी आप लोगों को समझ में आ रहा होगा कि कहां कठाच यह तीर कहां चला रहे है और लग कहा आ रहा है यहां से भी आप लोगों को काफी कुछ मालू चलेगा फर आप देखेंगे बेश्टन कपड़े बिदेसियों द्वारा थोपी गई चीजों का ही एक हिस्सा है बेश्टन कपड़े भारती मौसम के अनुकूल नहीं है बेश्टन ड्रेश्ट बिदेसों द्वारा तो इसका याद रखे इसका बहुत मतलब बीजेपी को बुरा भी लगता है और बीजेपी बड़ी हतास भी होती है लेकिन उसके पास कोई ऑप्सन भी तो नहीं है एक कोई पद भी तो नहीं मिला हुआ है न कि वो छेन लिया जाए और इन्हें उससे कोई फरक भी नहीं अगर उसे सीटें चाहिए हो या अपने लोगों को लडाना हो अपने परिवार को आंगे बढ़ाना हो तो वही तो बात मानेगा वही एक तरह से समझोता करेगा अपना लेकिन इनके पास ऐसा कोई वजय भी नहीं है इसलिए आप देखते हैं कि बड़े मुकर होकर समिधान का अर्टिकल 49 कहता है कि सराप को बेन कर देना चाहिए हाला कि मैं एक्सन फैनल में नहीं हूँ लेकिन बीजेपी को पाईटी में अनुसासन के तौर पर सराप पर बेन लगा देना चाहिए तो इनकी कुछ बातों से तो आप भी सहमत होंगे मुझे लगता है ताजमहल लालकिला इंडिया गेट संसद राष्टवती भपन जसी हसीन इमारतें बिदेशी सासकों की बनवाई हुई है यह हमारी सांसकिते बिरासत का हिस्सा नहीं बल्कि इतियास की घटना भी गवाब मात है लेहाजा इनको इसी रोम में देखना और नई फीडी को जाद रखिए क्या है कि एक तो कटर हिंदू नेता हैं तो इनकी चबी आप देखेंगे हिंदुत्य की ओर दिखाई आपको देगी तो यह कहानी आपके सवमन्यम स्वामी साहब की अगर कुछ भी और भी हो इनके बारे में तो आप लोग बताईएगा मुझे तो जहां तक जो भी मिला पॉइंट इनके बारे में यहीं मिला और भी किसी के बारे में अगर बात करनी हो तो बताईएगे उस पर भी हम लोग विस्तार से बात कर लेंगे ठीक है